पंजाब के संग्रूर में बल्सों से बंद पड़े बोर्वेल में फसकर हुई एक दो साल के बच्चे फतेहवीर की मौत पंजाब सकार और इनडी आरएफ के लिए गले की फांस बन गई है पंजाब और हर्यान हाई कोट ने ने सुमवार को भारत सकार पंजाब सकार और इनडी आरएफ का नोटिस जारी करते हुए पूछा है कि बोर्वेल में हुई बच्चे की मौत के लिए कौन जिम्मेवार है कोट ने ये भी पूछा है कि पंजाब सकार ने बच्चे को बचाने के लिए राहतकारियों में जो देरी की उसके लिए कौन जिम्मेवार है हाई कोट ने पंजाब के मुख्य सचिव से एक स्टेटरस रिपोर्ट दाखिल करने को कहा है जिसमें उनको ये भी बताना होगा कि साल 2010 में सुप्रीम कोट ने बूर्वेल को लेकर जो निर्देश चारी किये थे क्या पंजाब सकार ने उसका पालन किया गया था उधर फटेह वीर के परिवार के सदस्च संग्रूर में भूख हर्ताल पर बैठे हैं और रहतकारे में देरी के लिए जिम्मेवार अधिकारियों के खिलाफ कारवाही की मांग कर रहे हैं गौर तलब है कि इनडी आराइप ने बच्चे तक पहुँचने के लिए नकिवल दो समनांतर सुरंगे खोद डाली थी बलकि वेह बोर्वेल की सही गहराई का पता लगाने में भी नाकाम रही थी इसकी कारण रेस्क्यू में देरी हो गई और बच्चे की जान चली गई विद्डम बना ये है कि इनडी आराइप ने बाद में बच्चे को उसी बोर्वेल से बाहर खीचा जिसमें वे एक फसा था इस खटना ने जहां पंजाब सकार की मुस्तेदी पर सवाल खड़े किये हैं वही इनडी आराइप की कारशेली भी सवालों के घेरे में हैं